हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar Malik चैनल पर। दोस्तों आज हम आपके लिए Congress socialist party 1934 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों इसके संस्थापक जो थे वो आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण थे, इसको याद रखेंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, Congress socialist party की पहली बैठक कहाँ हुई थी? दिल्ली में, नासिक में, पटना में, लाहौर में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी पटना में। मई 1934 में पटना में congress समिति की बैठक के दौरान ही इन सदस्यों की एक अलग बैठक हुई जिसमें all India Congress socialist party की स्थापना को औपचारिक मान्यता दी गई तथा अक्टूबर नवंबर 1934 के दौरान बम्बई में इनकी नीतियां एवं कार्य प्रणालियां तय की गईं। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, Congress socialist party की पहली बैठक कब हुई थी? 1921 में, 1934 में, 1937 में, उन्नीस सौ उनतालीस में। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 1934 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, Congress socialist party के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर परिविचार कीजिए। नंबर एक, इसने ब्रिटिश माल के बहिष्कार और करों के अपवंचन की वकालत की थी, तो यह गलत हो जाएगा। इसने ब्रिटिश माल के बहिष्कार का समर्थन किया था, न कि अपवंचन की वकालत की थी, तो इसको याद रखेंगे। नंबर दो, यह सर्वहारा वर्ग का अधिनायक स्थापित करना चाहती थी, तो सर्वहारा वर्ग का जो अधिनायक स्थापित करना था वह congress का कार्य नहीं था, यह मार्क्सवाद का था, इसको याद रखेंगे। चलिए देखते हैं नंबर तीन, इसने अल्पसंख्यकों तथा दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की वकालत की थी, तो इसने किसी पृथक निर्वाचन क्षेत्र की वकालत भी नहीं की थी, तो तीनों गलत हो जाएंगे। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस समाजवादी दल का प्रमुख नेता था? एम एन राय, गणेश शंकर विद्यार्थी, पट्टम ताड़ू पिल्ले, आचार्य नरेंद्र देव। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी आचार्य नरेंद्र देव। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में Congress socialist party की स्थापना की गई थी। जवाहरलाल नेहरू और विनोबा भावे द्वारा, जवाहरलाल नेहरू और जयप्रकाश नारायण द्वारा, जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव द्वारा, अशोक मेहता, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव द्वारा 1934 में Congress socialist party की स्थापना की गई थी, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः, वर्ष 1934 में पटना में अखिल भारतीय Congress समाजवादी पार्टी का संयोजक कौन था? आचार्य नरेंद्र देव, अच्युत पटवर्धन, जयप्रकाश नारायण, डॉक्टर मनोहर लोहिया। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जयप्रकाश नारायण।
वर्ष 1934 में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी के संयोजक जयप्रकाश नारायण थे, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। वर्ष 1934 में कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े थे? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option C Congress socialist party. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। bihar socialist party के संस्थापक कौन थे? तो रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जयप्रकाश नारायण। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। लोकनायक के नाम से किसको जाना जाता है? महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण और बाल गंगाधर तिलक। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जयप्रकाश नारायण। तो इसको याद रखेंगे दोस्तों, जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। जयप्रकाश नारायण किस नाम से पहचाने जाते हैं? तो रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी लोकनायक। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई थी? तो सेम क्वेश्चन रिपीट है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी लोकनायक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। जयप्रकाश दिवस कब मनाया गया? जनवरी 1946, फरवरी 1946, मार्च 1946 और अप्रैल 1946। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अप्रैल 1946। अप्रैल 1946 में जयप्रकाश नारायण की रिहाई के लिए जयप्रकाश दिवस मनाया गया था। पटना के बांकीपुर मैदान में एक जनसभा हुई जिसमें राजनीतिक बंदियों को जेल में रखने की सरकारी नीति की आलोचना तथा जयप्रकाश की रिहाई की मांग की गई थी। तो इसको याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, आगे भी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।